Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं कृष्णा और आज आपके लिए लेकर आई हूं एक सिलाई का knitting pattern. ठीक है, तो इस डिज़ाइन को हम एक ही सिलाई में बनाएंगे और उल्टी सिलाई जो है यानी कि रॉन्ग साइड हम पूरी बनाएंगे पर्ल वाइज। तो इसे बिगनर्स भी बहुत आसानी से बना लेंगे और बहुत ही ब्यूटीफुल ये डिज़ाइन है जिसे कि आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई करोगे तो ये बहुत ही सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए हमें क्या करना है, पहले तो बॉर्डर बना लीजिएगा। जो भी बॉर्डर आपको बनाना है वो बॉर्डर आप बना लीजिएगा। उसके बाद एक सिलाई सीधी और एक सिलाई उल्टी आप बना लीजिएगा। तो अगर आपको फंदे बढ़ाने हैं तो इसी सीधी सिलाई में आपको फंदे बढ़ा लेने हैं बॉर्डर के बाद। ठीक है, बॉर्डर के बाद जो सिलाई आप सीधी बनाएंगे उसमें आप अपने फंदे बढ़ा लीजिएगा और वो फंदे आपके होने चाहिए थ्री के मल्टीपल में। ठीक है, यानी कि बॉर्डर में आपके जितने भी फंदे हों कोई बात नहीं, लेकिन बॉर्डर के बाद आपको फंदे जो हैं वो थ्री के मल्टीपल में लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने फंदे लिए हैं फिफ्टी वन और अब एक सिलाई सीधी और एक सिलाई उल्टी मैं निकाल लेती हूँ। देखिएगा, पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। जब हम स्लिप करते हैं तो हम फंदे का ये जो हमारा लूप बनता है इसके सेंटर में हम नीडल को डाल लेते हैं। तो मैं यहाँ पर फंदे नहीं बढ़ाऊंगी क्योंकि मैंने ऑलरेडी थ्री के मल्टीपल में स्टिचेस लिए हैं। तो ये देखिएगा, सीधी सिलाई मैंने कंप्लीट कर ली और अब उल्टी सिलाई को हम बना लेंगे पूरी उल्टी। तो अब ये एक उल्टी सिलाई भी मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। अब हम आ जाएंगे सीधी साइड। ठीक है, तो क्या करेंगे हम, देखिए पहले फंदे को आप चाहें तो आप बुन भी सकते हो, आपको स्लिप करना है तो आप स्लिप भी कर सकते हो, जैसे आपको ठीक लगे वैसे आप पहले फंदे को कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर इसको स्लिप करूँगी। तो क्या करना है, पहले फंदे को मैंने यहाँ पर इस तरीके से स्लिप किया और अब तीन फंदे बनाएंगे सीधे, यानी कि नीट वाइज। तो एक, दो, तीन। ठीक है, अब ये जो तीसरा वाला फंदा है, यानी कि इस तरफ से देखेंगे तो पहला वाला फंदा, इस फंदे को हम इन दोनों फंदों के ऊपर से उतार देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर क्या हुआ, एक फंदा हमारा घट गया। अब इस घटे हुए फंदे को हमें बैलेंस भी करना है, वरना हमारे फंदे कम हो जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, धागे को करेंगे आगे और फिर से हम बनाएंगे तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब हम क्या करेंगे, फिर से हम जो हमारा ये पहला वाला फंदा है इसको हम इन दोनों फंदों के ऊपर से उतार देंगे। ठीक है, तो हमारा एक फंदा जो है वो घटता जाएगा इस तरीके से, और उसको बैलेंस करने के लिए हम एक फंदा बढ़ाते जाएंगे। तो धागा आगे करके हम तीन फंदे बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा जो फंदा है ये बढ़ता जा रहा है, देखिएगा। और इस तरह से जो है हमारी जाली भी बन जाती है। तो फिर से हमें ऐसे ही करना है, जो हमारा ये पहला वाला फंदा है इसको हम इन दोनों फंदों के ऊपर से उतार देंगे। तो पूरी रो हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। और रो के लास्ट में आप ज़रूर ध्यान दिया कीजिए, क्योंकि हमेशा गड़बड़ जब होती है ना डिज़ाइन में तो रो के लास्ट में होती है। आप इसे चाहें तो इस तरीके से भी पीछे की साइड से भी उतार सकते हैं। इन दोनों के ऊपर से इस फंदे को उतारना है ऐसे। धागा आगे करना है, तीन फंदे सीधे बुनने हैं और पहले वाले फंदे को दोनों फंदों के ऊपर से उतार लेना है। देखिएगा, अब आगे हम रो के लास्ट में तो हम क्या करेंगे, धागा आगे करेंगे और इन दोनों फंदों को हम बुन लेंगे सीधा। ठीक है, तो यही एक सिलाई का डिज़ाइन है जिसे हमें सीधी साइड से सेम इसी तरीके से बनाना है। बस थोड़ा सा हमें ट्विस्ट करना पड़ेगा। क्या करना है हमें, जिस तरीके से हमने फर्स्ट रो बनाई है ना, उस तरीके से हम थर्ड रो नहीं बनाएंगे। थर्ड रो हम कैसे बनाएंगे, इस फर्स्ट रो को हम रिवर्स कर देंगे, यानी कि जो हमारे यहाँ पे स्टार्टिंग में फंदे हैं वो हमारे थर्ड रो में लास्ट में आएंगे और जो हमारे यहाँ पे फंदे ला, लास्ट में हैं वो हमारे स्टार्टिंग में आएंगे। तो स्टार्टिंग में देखिए कैसे आएंगे, यहाँ पर हमारे लास्ट में क्या है, दो फंदे सीधे हैं और एक हमारी यहाँ पर जो हमने धागा आगे करके बनाया है यानी कि जाली वाला फंदा वो है। तो जब हम स्टार्ट करेंगे ना तो इस तरफ से करेंगे। ठीक है, अब पहले हम क्या करेंगे, उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा बुन लेते हैं।
देखिएगा, उल्टी सिलाई उल्टी बनाने के बाद हम आ गए सीधी साइड में। तो हमें क्या करना है, देखिए, पहले फंदे को हम स्लिप कर रहे हैं तो स्लिप ही करेंगे, और अगर बुन रहे हैं तो बुनते जाएंगे। पहले फंदे को हमने स्लिप किया, दूसरा फंदा हमने बुन लिया सीधा, ठीक है। अब हम करेंगे धागे को आगे, यानी कि जाली बनाएंगे। और अब तीन फंदे सीधे बुन लेंगे, एक, दो, तीन, ठीक है। तो इन तीन फंदों को हमें सेम इसी तरीके से करते जाना है। पहले वाले फंदे को हम दोनों फंदों के ऊपर से उतार देंगे इस तरीके से। धागा आगे करते जाएंगे, तीन फंदे सीधे बुनते जाएंगे और पहले फंदे को दो फंदों के ऊपर से उतारते जाएंगे। अब ध्यान हमें कहाँ पर देना है, ये तो हमारी सेंटर की बात है। ध्यान हमें कहाँ देना है, रो के स्टार्टिंग में और रो के लास्ट में, ठीक है। तो आप इस तरीके से समझिएगा इस चीज़ को कि अगर हमारी स्टार्टिंग में जाली आ रही है, जैसे ये दो फंदे हो गए, स्टार्टिंग में हमारी जाली आ रही है तो लास्ट में हमारी जाली नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तभी हमारे फंदे जो हैं एंड तक बराबर चलेंगे। और अगर हमने स्टार्टिंग में जाली बनाई है और लास्ट में भी जाली बना दी तो हमारे फंदे बढ़ते चले जाएंगे। या फिर फर्स्ट रो की तरह अगर हमने स्टार्टिंग में घटाया और लास्ट में भी हमने जाली नहीं बनाई, सेम फर्स्ट रो में आगे और पीछे बराबर कर दिया, तो हमारे फंदे जो हैं वो घटते चले जाएंगे। तो फंदों को बैलेंस करने के लिए हमें क्या करना है कि फर्स्ट रो में हमारी स्टार्टिंग में घटा हुआ फंदा आएगा, लास्ट में बढ़ा हुआ आएगा। थर्ड रो में हमारा स्टार्टिंग में बढ़ा हुआ फंदा आएगा और लास्ट में घटा हुआ फंदा आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक बार मैं फिर से रो के लास्ट में आपको बताऊंगी, ध्यान दीजिएगा आप। यहाँ पर देखिए हमने स्टार्टिंग में ही फंदा बढ़ा दिया, दो फंदे हमने सिंपल बनाए, फिर हमने एक फंदा जो है वो बढ़ा दिया। अब जो हमारा पैटर्न है वो इसी तरीके से चलेगा। धागा आगे करते जाएंगे, तीन फंदे सीधे बुनते जाएंगे और फर्स्ट वाले फंदे को दो फंदों के ऊपर से उतारते जाएंगे इस तरीके से। देखिएगा आगे हम रो के लास्ट में, अब ध्यान दीजिएगा, हमने धागा आगे किया, अभी हमारे पास चार फंदे बचे हुए हैं। यहाँ पर देखिए जो हमारे फर्स्ट रो में स्टार्टिंग में चार फंदे थे वही हमारे थर्ड रो में लास्ट में चार फंदे हैं, ठीक है। फर्स्ट रो का रिवर्स है ये। तो अब हमें क्या करना है, तीन फंदे हमने सीधे बुने, फर्स्ट वाले फंदे को हमने इन दोनों के ऊपर से उतारा, ठीक, और अब हम एज स्टिच को सीधा बुन लेंगे, यानी कि बीच में हम जाली नहीं बनाएंगे। ठीक है, तो रो के स्टार्टिंग में हमने जाली बनाई थी, लास्ट में हमने नहीं बनाई। तो इसी तरीके से अगर हम बनाएंगे तो हमारे फंदे एंड तक बराबर रहेंगे। तो डिज़ाइन बहुत आसान है, बस हमें यही ध्यान रखना है इसमें फर्स्ट रो को और थर्ड रो को हमें बहुत ध्यान से बनाना है। फिर थर्ड रो के बाद हम फिर से फर्स्ट रो बनाएंगे नेक्स्ट टाइम जब सीधी साइड आएंगे तो, और उल्टी साइड हमारी उल्टी ही बनेगी। तो डिज़ाइन बन के बहुत जल्दी रेडी हो जाता है, क्योंकि इसमें एक ही सिलाई में हमें डिज़ाइन डालना है और दूसरी सिलाई तो सिर्फ उल्टी ही बनानी है। देखिए फिर से आगे हम सीधी साइड में, और एक बार मैं आपको फिर से बताती हूँ कि हम फर्स्ट रो किस तरीके से रिपीट करेंगे। देखिए पहले फंदे को हमने सीधा करके स्लिप किया, अब हमने तीन फंदे बनाए सीधे और पहले फंदे को हमने दो फंदे के ऊपर से उतारा, ठीक है, यानी कि हमने स्टार्टिंग में जाली नहीं बनाई। और अब सेम पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और रो के लास्ट में हम जाली बनाएंगे। देखिएगा आगे हम रो के लास्ट में तो धागा आगे करके इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। तो ये लास्ट में हमारा बढ़ा हुआ फंदा आ गया, ठीक है। स्टार्टिंग में हम हमने हमारा फंदा जो था वो बढ़ा हुआ नहीं था, लास्ट में हमारा बढ़ा हुआ फंदा आ गया। तो इस तरीके से हमें बैलेंस करना है और अपना डिज़ाइन जो है उसको बनाना है। तो ये देखिएगा डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद इस तरीके से नज़र आएगा। तो क्या करना है हमें, एक बार हमें फर्स्ट वाली रो को बनाना है, एक बार हमें थर्ड वाली रो को बनाना है, एक बार हमें फर्स्ट वाली रो को बनाना है, एक बार हमें थर्ड वाली रो को बनाना है। तो इसी तरीके से हमें बनाते हुए जाना है और हमारा डिज़ाइन जो है वो बन के कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, आपको कैसी लगी मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और जुड़े रहिएगा मेरे साथ में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए क्रोशिए का बहुत ही ब्यूटीफुल सा एक शॉल लेकर आ रही हूँ।
तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Till then take care and bye bye.